एक ऐसी चीज़ बताना चाहता हूँ जो मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में सीखी है। अगर आप एक झूठ को एक पेज पे लिखते हैं और आप उस चीज़ पे विश्वास कर लेते हैं तो आपके लिए वो चीज़ सच हो जाएगी। जब आप उस चीज़ को बार बार लिखेंगे बार बार पढ़ेंगे बार बार बोलेंगे, तब वो चीज़ आपकी सोच में आने लगेगी। और जब वो चीज़ आपकी सोच में आने लगेगी, उसके बाद आपका दिमाग उस चीज़ की एक इमेज बनाने लगेगा, एक पिक्चर बनाने लगेगा। जब उस पिक्चर से आप अपनी फीलिंग्स को जोड़ देंगे, तब आप उस डिवाइन एनर्जी से जुड़ जाएँगे, जिसे आप यूनिवर्स की एनर्जी भी कह सकते हैं। और वो यूनिवर्स की एनर्जी सिर्फ़ एक लॉ पे काम करती है, लॉ ऑफ़ एनर्जी। वो आपको वो चीज़ नहीं देगी जो आप चाहते हैं, वो आपको वो चीज़ देगी जो आपके दिमाग में बन रहा है। इसलिए इस बात को समझिए कि जो चीज़ आपके दिमाग में बन रही है, वही आपके सामने आ रही है। और ऐसा हिस्ट्री में बहुत से लोगों ने किया है। हिटलर ने ऐसा किया था। हिटलर ने लोगों को ये विश्वास दिला दिया था कि वो जो भी बोल रहा है वो सही है, और लोगों ने इस बात पे विश्वास किया क्योंकि हिटलर ने लोगों के सामने इस चीज को इसी तरह से प्रेजेंट किया। पहले उसने किताबों को जलाया और उसके बाद हिटलर ने लोगों को भी जलाया, क्योंकि हिटलर उन लोगों को विश्वास दिला चुका था कि मैं सही हूँ। और आज भी ऐसे लोग हैं जो ये विश्वास रखते हैं कि हिटलर सही था। जब आप किसी चीज़ पे विश्वास कर लेते हैं तो वो चीज़ आपकी ज़िंदगी में सच बन जाती है। आपको ये पता नहीं करना है कि जो भी चीज़ आप कर रहे हैं उस चीज़ को आप शुरू कैसे करेंगे, उस चीज़ का आगे का प्लान क्या है, बस उस पे विश्वास कीजिए। जब आप उस चीज़ से जुड़ जाएँगे, जब आप उस चीज़ पे विश्वास कर लेंगे, तब आप अपने आप उन रास्तों को बनाना शुरू कर देंगे। लेकिन अगर आप अभी विश्वास नहीं कर पा रहे हैं तो मेरी मानिए आप अभी भी तैयार नहीं हैं। जो भी आप लिख रहे हैं, जो भी आप बोल रहे हैं, अगर आप उस पर विश्वास नहीं कर पा रहे हैं तो आप अभी भी तैयार नहीं हैं। जब आप उस चीज़ पे विश्वास कर लेंगे तो वो ऊर्जा आपके दिमाग में उसी तरह से काम करने लगेगी जो उस चीज़ के लिए सही है। आपका दिमाग उसी से रिलेटेड प्लान्स बनाना शुरू कर देगा। आपका दिमाग उसी से रिलेटेड एक्शन लेने पे आपको मजबूर कर देगा। लेकिन ज़रूरी ये है कि पहले आपको उस चीज़ पे विश्वास करना होगा, क्योंकि जब तक आप विश्वास नहीं करेंगे तब तक आप उस चेतन अवस्था तक नहीं पहुँच पाएँगे जहाँ से आप अपनी पूरी ज़िंदगी को कंट्रोल कर सकते हैं, जहाँ से आप अपनी पूरी दुनिया को देख सकते हैं। और अगर आप में ये आदत है कि आप चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं तो आप देख पाएँगे कि जिस चीज़ पे आपने विश्वास किया है वो आपके आसपास क्या छोटे-छोटे बदलाव कर रही है, वो आपकी ज़िंदगी में क्या छोटे-छोटे बदलाव कर रही है। और वो बदलाव होंगे आपकी इमेजिनेशन से, आपके उस एक झूठ की शुरुआत से। वो झूठ अच्छा भी हो सकता है या वो झूठ बहुत बुरा भी हो सकता है, अब वो आप पे डिपेंड करता है।